हेलो और नमस्कार एब्रिवन मैं डॉक्टर महीवाम भारत होमेपेती से आज हम बात करेगे स्केल्प सोरियासिस के बारे में कि स्केल्प सोरियासिस में आपको सिंटम क्या महसूस होते है और patient को या फिर किसी को भी scalp psoriasis की बिमारी क्यों हो जाती है तो बात करते हैं कि scalp psoriasis में आपको symptom क्या महसुस होता है क्या परिशानियों से आपको जूचना पड़ता है तो scalp psoriasis आपकी hairline आपकी scalp पर होने वाला psoriasis है मैं आपको अपनी पहली वीडियो में बता चुकी हूँ कि psoriasis के types होते है तो psoriasis का एक type है scalp psoriasis जो आपकी scalp पर होगा और hairline पर भी आपकी आ सकता है जो scalp psoriasis है वो starting होती है उसकी एक dermatitis के रूप में सबोरिक dermatitis के रूप में उसमें आपको symptom आते है कि आपको बहुत जादा dandruff होता है अधिक dandruff होता है जो normal dandruff होता है लोगों को सर्दियों में dandruff होगे rusy होगे dryness होगे but scalp psoriasis के cases में dandruff जो होगा वो layers में होगा बहुत thick होगा और hair wash करने के बाद भी dandruff नहीं जाएगा और dandruff के साथ बहुत जादा itching होगी information होगी खुजली जलन आपको महसूस होगी और जो आपका dandruff है वो आपके face पर भी जम सकता है एक layer बन सकती है diffused आपको eruption face पर भी आ सकते है ears पर भी आपका dandruff जैसे eruptions आ सकते हैं और itching बहुत जादा होगी dandruff के cases में भी itching होती है पर जो seboric dermatitis और scalp psoriasis की जो खुजली होती है यह जलन होती है वो असहन यह होती है patient उसको सहन नहीं कर पाता बहुत जादा irritated रहता है और वो बहुत socially बहुत अजीब दिखने वाले बिमारी भी होती है socially जिनको scalp psoriasis होता है बहुत embarrassed होता है क्योंकि उनकी जो psoriasis होती है वो दिख रही होती है वो day to day normal activities को conduct नहीं कर पाते हैं वो थोड़ा embarrassment फिल करते हैं तो अब बात करते हैं कि ऐसा क्या होता है एक इनसान की body में कि उसको scalp psoriasis की बिमारी आ जाती है मैं आपको अपनी पहली वीडियो में बता चुकी हूँ कि psoriasis के कुछ कारण होते है psoriasis एक autoimmune बिमारी है तो उसको कुछ triggering factors मिलते है जैसे कि triggering factors से मेरा मतलब है genetic की बिमारी हो सकती है आपके माता-पिता से आपको आ सकती है या फिर आपके lifestyle में कुछ ऐसी गलत चीज़े आप कर रहे है जिससे आपके chromosome जो की prone है इस बिमारी के लिए वो थोड़े trigger हो जाते है और आपको इस बिमारी लग जाती है एक ऐसा ही chromosome है 6P21 यह chromosome को अगर कुछ ऐसे triggering factors मिलते है तो यह chromosome आपको scalp psoriasis की बिमारी पैदा करता है तो अगर आपका lifestyle ठीक नहीं है अगर आप smoking करते हैं, alcohol लेते हैं या फिर आपकी जो sleep cycle है वो बहुत खराब है, कम सोते हैं या फिर आप junk food जादा खाते हैं, preservatives का जादा सेवन करते हैं या फिर कुछ भी आप ऐसा कर रहे हैं, जो कि natural तत्वों से दूर रख रहा है तो यह triggering factors से अगर आपकी family में genetic भी यह बिमारी नहीं है तो आपको scalp psoriasis या psoriasis होने के chances बढ़ जाते हैं तो अब मैं आपको कुछ tips देना चाहूंगी कि suppose आपको scalp psoriasis हुआ है ठीक है, आपका treatment चल रहा है फिर भी आपको आराम नहीं लग रहा है तो आपको कुछ ऐसी tips है ये tips आप इस्तिमाल कर सकते हैं जब आपका इलाज चल रहा है या फिर आपका इलाज नहीं भी चल रहा है तो ये आपको थोड़ा relax feel कराएगी थोड़ी जो उसकी परिशानिया है उसमें थोड़ा उसकी परिशानियों को थोड़ा कम करेगी तो पहली ऐसी tip है aloe vera gel आप aloe vera gel को apply कर सकते हैं अपने scalp पर आप aloe vera gel को 30 minutes तक scalp पर apply करके छोड़ दीचिए उसके बाद wash कर लीचिए aloe vera gel में बहुत soothing properties होती है वो anti-inflammatory properties रखता है उससे जो भी inflammation होती है वो बंद हो जाती है और आपके scalp को थोड़ा अराम मिलेगा soothing properties मिलेगी जिससे खुझली और जो जलन की शिकायते है वो कम हो सकती है ऐसा दूसरी tip है कि आप अपने scalp पर oatmeal therapy दे सकते हैं जो normal oat होता है उसको आप raw oat को आप थोड़े गरम पानी में भिगा कर रखिए कुछ देर के लिए और उसको अपने scalp पर अपने scalp को दूल लीजिए इससे भी आपको आराम मिलेगा जो आपको खुझली और जलन की शिकायते हो रही है उसमें आपको थोड़ा आराम मिलेगा थर्ड टिप है कि आप अपल साइडर विनेगर का इस्तिमाल कर सकते हैं आपल साइडर विनेगर को आप अप्लाय कीजिए अपने scalp पर जहां जहां पर आपको dandruff या फिर हो eruption या खुझली आपको महसूस हो रही है वहां पर apply करके छोड़ दीजिए 30 से 45 मिन तक छोड़ दीजिए और उसके बाद उसको दुल लीजिए तो यह भी apple cider vinegar भी anti-inflammatory properties रखता है यह भी inflammation को कम करने में आपकी help करेगा तो यह कुछ tips है जो कि आप अपना सकते हैं scalp psoriasis से जूँज रहे लोग जो कि बहुत जलन महसूस हो रही है जो कि खुझली control नहीं हो रही है जिन लोगों की तो यह tips वो अपनाए और थोड़ी अपनी समस्याओं में थोड़ा रहत पाए तो अगर आप scalp psoriasis के patient हैं अगर आपको relief नहीं मिल रहा है तो आप मुझे dr. Mahima को consult कर सकते हैं मैं और मेरी भारत होमेपते की medical team आपको आपके scalp psoriasis से छुटकारा दिलाने में आपकी मदद करेगा क्योंकि एक autoimmune बिमारी है इसके लिए ऐसा treatment चाहिए जो कि आपकी immune system को modulate करें हम आपको ऐसा treatment देगे जो आपकी immune system को modulate करेगा और जो आपके patches जो आपकी eruptions जो कि आपके scaly eruptions आपको परिशान कर रहे हैं वो खतम हो जाएगे आप psoriasis से छुटकारा पाएगे दन्यवाद